विद्यार्थियों एवं सम्मानित श्रोतागण, आप सभी को भी मेरी ओर से सुप्रभात, नमस्कार, प्रणाम एवं स्वागतम। B.Sc भाग तृतीय के समस्त विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान प्रस्तुतिकरण में हार्दिक अभिनंदन। प्रिय विद्यार्थियों, आज जिस विषय पर हम अपना व्याख्यान प्रस्तुत करेंगे उसका विषय है अवशोषण स्पेक्ट्रम की कार्यप्रणाली। परीक्षा की दृष्टि से, प्रतियोगी परीक्षाओं की दृष्टि से अवशोषण स्पेक्ट्रम की कार्यप्रणाली एक महत्वपूर्ण रोल अदा करती है। विगत व्याख्यानों में हमने स्पेक्ट्रोस्कोप और स्पेक्ट्रोमीटर पर हमने विभेदित किया था। कुछ बिंदुओं के आधार पर हमने समझाने का प्रयास किया था, हमने विस्तार से चर्चा की थी कि स्पेक्ट्रोस्कोप स्पेक्ट्रोमीटर से किस प्रकार से भिन्नता दर्शाता है। प्रिय विद्यार्थी, उक्त विषय B.Sc भाग तृतीय के प्रश्न पत्र तृतीय के भौतिक रसायन विषय से इकाई तृतीय से Spectroscopy विषय के रूप में चुना है। स्पेक्ट्रोस्कोप पुनः विगत व्याख्यानों को मैं संक्षिप्त में पुनः दोहरा देना चाहता हूँ। स्पेक्ट्रोस्कोप वह युक्ति होती है जो सूरज के प्रकाश में उपस्थित विबग्योर सात वर्णित तरंग दैर्ध्यों को एक साथ प्रेक्षित करता है। यदि हम स्पेक्ट्रोस्कोप के मध्य में एक ऐसी युक्ति युग्मित करते हैं जैसे कि विवर्तन ग्रेटिंग है, ये प्रिज्म है, ऐसी स्थिति में सात रंगों की तरंग दैर्ध्यों में से छह रंगों की तरंग दैर्ध्यों को उक्त प्रिज्म अथवा विवर्तन ग्रेटिंग अवशोषित करता है। शेष विकिरणों को रेडिएटर के माध्यम से रिकॉर्डर में या फोटोग्राफी प्लेट पर भेजा जाता है। ये संपूर्ण उपकरण स्पेक्ट्रोमीटर कहलाता है। अर्थात संक्षिप्त में यदि हम डिस्कस करें, चर्चा करें, स्पेक्ट्रोमीटर वो युक्ति होता है जो एक वर्णीय प्रकाश की तीव्रता उससे संबंधित स्पेक्ट्रम को फोटोग्राफिक प्लेट पर प्रेक्षित करता है, उसे प्राप्त करता है। यह उपकरण स्पेक्ट्रोमीटर कहलाता है। विगत व्याख्यानों में हमने ये भी विस्तार से चर्चा की थी। स्पेक्ट्रोमीटर छह अलग अलग इन युक्तियों से निर्मित होता है। छह प्रमुख भाग होते हैं, आंतरिक रूप से जुड़े हुए होते हैं। पहला वाला प्रकाश स्रोत होता है, दूसरा वाला प्रतिजर सेल टी होता है, तीसरा वाला मोनोक्रोमेटर होता है, चौथा वाला जो होता है सहसूचक होता है, पांचवा वाला प्रवर्धक होता है, छठा वाला रिकॉर्डर होता है। विगत व्याख्यानों में हमने प्रकाश स्रोत एक एस के बारे में विस्तार से चर्चा की थी। आज हम जो एक नया वाला जो अवशोषण स्पेक्ट्रोमीटर का एक अन्य प्रमुख युक्ति, प्रमुख भाग जो आंतरिक रूप से जुड़ा हुआ है प्रकाश स्रोत एस से, वो है प्रतिदर्श सेल टी। प्रिय विद्यार्थियों, प्रतिदर्श सेल टी वो युक्ति होता है, वो भाग होता है जिसमें उस पदार्थ का विलयन तैयार किया जाता है जिसका हमें उचित सही यथार्थ स्पेक्ट्रम फोटोग्राफिक प्लेट अथवा रिकॉर्डर पर प्राप्त करना होता है, प्रेक्षित करना होता है। अर्थात जिस विलयन का हमें यथार्थ स्पेक्ट्रम प्राप्त करना होता है उसको प्रतिदर्श सेल टी में भरा जाता है। प्रतिदर्श सेल टी द्वितीय भाग को दर्शाता है। मैंने यहाँ पे लिखा है प्रिय विद्यार्थियों, स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए विलयन को टी में भरा जाता है, लेकिन यहाँ पर एक सावधानी आपको बरतनी होगी। प्रतिदर्श सेल टी में जो विलयन भरा हुआ है, जिसको मैंने श्याम पट्टे पर जो है एक गुलाबी रेखाओं के द्वारा, बिंदु की रेखाओं के द्वारा अंकित किया है, ये जो विलयन भरा हुआ है, इस विलयन को बनाते समय एक महत्वपूर्ण सावधानी आपको बरतनी होगी। ये विलयन एक ऐसे विलायक में बनाया जाता है जो प्रतिदर्श सेल टी से क्रिया ना करे। प्रतिदर्श सेल टी से क्रिया करने पर प्रति संपूर्ण स्पेक्ट्रम की क्रियाविधि, कार्यप्रणाली, उसकी यथार्थता अपनी पहचान खो चुकी होगी। अन्य शब्दों में यदि आपने ऐसा विलायक जो है प्रतिदर्श सेल टी में आपने काम में लिया है जो विलयन से क्रिया करता हो या विलायक से क्रिया, विलायक जो है प्रतिदर्श सेल टी से क्रिया करता हो, तो ऐसी स्थिति में हमें यहाँ पर जो है यथार्थ स्पेक्ट्रम प्राप्त नहीं होगा। अगला वाला पॉइंट मैंने इसमें बिंदु पे इस भी श्याम पट्ट पे लिखा है, इसके सिद्धांत के रूप में प्रतिदर्श सेल टी के रूप में विलयन ऐसे विलायक में बनाया जाता है जो टी से क्रिया ना करे। प्रिय विद्यार्थियों, विगत व्याख्यानों में हमने यह प्रतिपादित किया था कि जिस प्रकार से अलग-अलग स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए, प्रेक्षित करने के लिए अलग-अलग प्रकार के प्रकाश स्रोत इस प्रयोग में लिए जाते हैं, उसी क्रम में, उसी संदर्भ में मैं ये बता देना चाहता हूँ कि यदि दृश्य स्पेक्ट्रम आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर प्रतिदर्श सेल टी जो है, ये वाला जो है कांच की युक्ति का बना हुआ होना चाहिए। फिर से समझने का प्रयास करिए, ये छोटी-छोटी बातें हैं, महत्वपूर्ण बातें हैं जो आपकी विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछी जाती है कि यदि आपको सवाल इस तरह से पूछा जाता है कि दृश्य स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए प्रतिदर्श सेल टी जो है किस पदार्थ का बना हुआ होना चाहिए, किस पदार्थ से निर्मित होना चाहिए, तो आपका जवाब होगा प्रिय विद्यार्थियों कांच की युक्ति। अर्थात दृश्य स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए आपको कांच की युक्ति वाला प्रतिदर्श सेल टी बिंदु दो वाला भाग प्रयोग में लेना होगा। इसी क्रम में यूवी यानी पराबैंगनी स्पेक्ट्रम आप फोटोग्राफिक प्लेट या रिकॉर्डर are पर प्राप्त करना चाहते हैं। ऐसी स्थिति में आपसे यदि सवाल पूछा जाता है, प्रश्न पूछा जाता है कि बताइए प्रतिदर्श सेल टी जो है पराबैंगनी स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए कौन से पदार्थ से निर्मित होगा, ऐसी स्थिति में सही जवाब जो होगा क्वार्ट्ज ट्यूब होगी। यदि हम पराबैंगनी, क्योंकि प्रिय विद्यार्थियों हर स्पेक्ट्रम की, हर क्षेत्रों की अलग-अलग तरंग से ऐसा क्यों हो रहा है, ये अलग-अलग पदार्थ के हम क्यों काम में ले रहे हैं, विगत व्याख्यानों में मैंने आप सभी को बताया था, वो हमने ये कक्षा कक्ष में ये प्रतिपादित किया था कि चूंकि विबग्योर में उपस्थित अलग-अलग रंगों की अलग-अलग तरंग दैर्ध्य, अलग-अलग तरंग परास, अलग-अलग तरंग संख्या है, अलग-अलग तरंग दैर्ध्य होते हैं, तीव्रताएं अलग-अलग होती है, तो जाहिर सी बात है, स्वाभाविक प्रक्रिया है। जब आप अलग-अलग प्रकार के स्पेक्ट्रम आप प्राप्त करना चाहते हैं फोटोग्राफी प्लेट पर या रिकॉर्डर पर, ऐसी स्थिति में आप देखेंगे उन्हीं तीव्रताओं, उन्हीं आवृत्तियों, उन्हीं तरंग दैर्ध्यों के आधार पर आपको प्रतिदर्श सेल टी भी अलग-अलग पदार्थों से निर्मित प्रयोग में लेना होगा। तो आइए आज हम फिर से अगला वाला जो स्पेक्ट्रम प्राप्त करना चाहते हैं पराबैंगनी, वो है क्वार्ट्ज। क्वार्ट्ज यदि प्रश्न पूछा जाता है पराबैंगनी स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए प्रतिदर्श सेल टी किस पदार्थ से निर्मित होता है, तो मैं आपके सामने बता देना चाहता हूँ, इसमें ये क्वार्ट्ज जो है इससे निर्मित होगा। अगले वाला हमारा भाग है, अगले वाला स्पेक्ट्रम है आईआर यानी कि आवृत्ति स्पेक्ट्रम, इंफ्रारेड स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए प्रतिदर्श सेल जो टी है ये किससे निर्मित होगा? ऐसी स्थिति में आपका जवाब होगा वो होगा M X, mix halide, metal halide, alkali, alkaline halides, alkali halides, N A C L हो सकते हैं, के बी आर हो सकते हैं। एक बात आप सभी विद्यार्थियों को मैं ध्यान में दिला देना चाहता हूँ, यदि एक विशिष्ट स्पेक्ट्रम के बारे में यदि आपको जानकारी हासिल करनी हो तो आप उस स्पेक्ट्रम से संबंधित प्रकाश स्रोत एस, प्रतिदर्श सेल टी, आगे जो अगला वाला जो भाग है मोनोक्रोमेटर एम, और अगला वाला भाग है संसूचक, और इससे अगला वाला भाग जो है प्रवर्धक, और अगला वाला जो भाग है इसका रिकॉर्डर है। इससे संबंधित इनके दायित्व, इन भागों के, इन युक्तियों के, इन उपकरणों के, सूक्ष्म उपकरणों के क्या क्या कार्यफलन होते हैं और ये किस किस से निर्मित होते हैं। ऐसी स्थिति में यथार्थ सही स्पेक्ट्रम प्राप्त करने में हमें कोई किसी भी प्रकार की अ, कोई किसी प्रकार की असुविधा नहीं होगी, भ्रम की स्थिति पैदा नहीं होगी। प्रिय विद्यार्थियों, आप देखेंगे दूसरा वाला जो है, अगला वाला जो, तीसरा वाला जो हमारा भाग है, मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है मोनोक्रोमेटर। नाम से मोनो यानी कि एक, क्रोमेटर जाहिर सी बात है, जब यहाँ से निकलने वाली किरणों को, प्रतिजन सेल टी से निकलने वाले विकिरणों को जब हम मोनोक्रोमेटर तीन में पहुंचाते हैं तो यहाँ पर भी वही सवाल खड़े होते हैं। इसका मेन फंक्शन क्या है, मोनोक्रोमेटर जो तीन है इसका दायित्व क्या है, इसके कार्यफलन क्या है, मोनोक्रोमेटर तीन है उसके अभिग्रहित क्या है, और किस तरह से विकिरणों को आगे बढ़ाने में, स्पेक्ट्रम को समझाने में सहायक होता है। मैं संक्षिप्त में बता देना चाहता हूँ। मोनोक्रोमेटर जो होता है, ये मोनोक्रोमेटर जो यथार्थ विकिरणों को जो अस्वाभाविक है, जिनका कोई योगदान नहीं होता, उन विकिरणों को, उन तरंगदैर्ध्यों को अवशोषित करता है। यथार्थ विकिरणों को संसूचक डी में भेजता है। अयथार्थ विकिरणों का मोनोक्रोमेटर अवशोषित करके जिस पदार्थ का, जिस रंग का, जिस तरंग दैर्ध्य का हम स्पेक्ट्रम प्राप्त करना चाहते हैं उसको हम आगे संसूचक में पहुंचाते हैं। अर्थात अयथार्थ विकिरणों को हम मोनोक्रोमेटर एम के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। अगला वाला भाग विस्तार से हम मोनोक्रोमेटर तीन पर विस्तार से आने वाले व्याख्यानों में चर्चा करेंगे। फिलहाल पुनः आप सभी को नमस्कार, कोटि कोटि आभार, धन्यवाद।